सरकाल के दवरान भी देखा और ये पिछले नव वर्षों में भी हम बार बार देख रहें हैं भारत में स्थीर और मजबुत सरकार होने से आज पूरे विश्व का भारत पर भरोसा बढ़ा है साथियों एंडिये की एक और विश्यस्ता रही है जब हम विपक्ष में थे तब भी हमने हमेशा सकारात्मक राजनीती की हमने कभी नकारात्मक राजनीती का रास्ता नहीं चुना हमने लोकतंतर को मजबूत करने के लिए अपना हर दाइत्मन निभाया हमने विपक्ष में रहकर सरकारों का विरोत किया उनके गोटालों को सामने लाए लेकिन कभी जनादेश का अपमान नहीं किया हमने सरकारों का विरोत करने के लिए कभी भी विदेसी मदद नहीं मांगी हम विपक्ष में रहें लेकिन हमने देश के विकास में ना रोडे अठकाएं और ना ही रुकावट बने आज कल हम देखते हैं कि केंद्र सरकार की योजनाओं को विपक्ष की कई राज्य सरकारे अपने यहां लागू नहीं होने देती अगर यह योजनाओं लागू होती भी है तो उन्हें रप्तार नहीं पखड़ने दी जाती यह लोग सोचते हैं कि अगर उनके राज्यों में गरीबों को केंद्र की योजनाओं का लाब मिल गया तो कैसे काम चलेगा उनकी राज्यरिती कैसे चलेगी मुझे आद है गरीबों के घर के लिए हर गर जल के लिए अविश्मान भारत योजना के लिए कितनी ही बार विपक्ष के मुख्यमंत्रियों को मुझे चिठिया लिखनी पड़ती है लेकिन ये लोग गरीब के कल्यान को भी राजनितिक नफा नुक्सान से ही तोलते रहे साथियों जब गठ बंदन सत्ता की मजबूरी का हो जब गठ बंदन ब्रस्टाचार की नियत से हो जब गठ बंदन परिवारवाद की नीति पराधारित हो जब गठबंधन जातिवाद और छेत्रवाद को ध्यान में रखकर किया गया हो तो वो गठबंधन देश का बहुत नुक्षान करता है 2014 से पहले की गठबंधन सरकार का उधारण हमारे सामने है तमाम उठा पटरक के बीच वो गठबंधन सरकार किसी तरह अपने 10 साल ठीच पाई लेकिन देश को क्या मिला प्राइम मिनिस्ट्रियर के उपर भी एक आला कमान पॉलिसी पैरालिसीस निर्णे लेने में अक्षमता बांती भांती के पावर सेंटर्स अव्यवस्ता और अविश्वास खींचतान और करप्षम लाखों करोडों के गोठाले आपको याद होगा जब भी पिछली सरकार के कुशासन पर समाल उठते थे तो गठबंदर की मजबूरिया गिनाई जाती थी बहाना ये की गठबंदर के कारण क्रेडिट लेने के लिए तो हर कोई आगे आता था लेकिन जैसे ही कुछ गडबर होती थी तुरंत अपने सयोगियों पर दोश मन दिया जाता था हम सवभाग्य शाली है कि NDA की स्थिती इससे बिलकुल विप्रित है अलग है हमारे लिए गठबंदर मजबूरी का नहीं बलकि मजबूती का माध्यम है NDA कोईलेशन कंपल्संस का नहीं बलकि कोईलेशन कॉंट्रिबुशंस का प्रती है क्रेडिट भी सबका है दाहित्व भी सबका है NDA में कोई भी राजनितिक दल बड़ा और कोई भी राजनितिक दल छोटा नहीं है हम सभी एक लक्ष के लिए आगे बढ़ रहे हैं आपने देखा है 2014 हो या फिर 2019 भाजपा को भहुबत से अधिक सीटे मिली लेकिन सरकार NDA की ही रही NDA की भागिदारी बनी रही साथियों NDA के गड़न से लेकर ही हमारा संकल्प समाज के अंतिम व्यक्ति तक पहुँचने का रहा है जो वंचित है जो शोशित है उसको ससक्त करना हमारी प्रांत्विक्ता है आज देश की जनता देख रही है कि NDA में कौन-कौन से दल है NDA में जितने भी दल है वे समाज के ऐसे वर्गों के बीच काम करते हैं जो वंचित रहे हैं शोशित रहे हैं हमारे समू में गाउं, किसान, दलीत, पिछडे, आधिवाश्यों के बीच काम करने वाले ये सारे नेता यहाँ है NDA में जो दल है वो ऐसे खेत्रों में काम करते हैं जिनकी पहले दिल्नी में सुनवाई तक नहीं होती थी NDA एक प्रकार से छेत्रिया आकांशाओं का बहुत ही खुपसरत इंद्रधनूश है NDA देश के लिए देश के लोगों के लिए समर्पीत है NDA की विचारधारा है Nation First Security of Nation First NDA की विचारधारा है Progress First NDA की विचारधारा है Empowerment of People First साथियों आपको याद होगा NDA की बैटर में हमने संकर पलिया था कि हम देश की गरीबी को गरीबों की ताकत से ही गरीबी को पनास करेंगे इसलिए इन वर्षों में हमारा सबसे जाना जोड गरीबों को ससक्त करने पर रहा हमने स्रमयोगी को सनमान दिया Dignity of Labor पर बल दिया हमने गरीब को सुरक्षा का एसाथ दिया हमने गरीब को ये विश्वात दिया कि आपके हर प्रयास के पीछे NDA सरकार एक बरोसे मन साथी की तरह आपके साथ खड़ी है जैसे किसान को अगर सही बीच और खाथ पानी मिल जाए तो वो पैदावर का रिकॉर्ड बना देता है वैसे ही हमने गरीबों को सतक्त करने के लिए उन्हें हर संभव मदद की इसका परिणम क्या आया अभी नीती आयो की सबसे ताजा स्टड़ी आई है आप मेंसे को जमित्रों ने उसका उलेग भी किया इस स्टड़ी के मुताबिक 2015-16 के बाद के पांच वर्षों में ही साड़े तेरा करोड लोग गरीबी रेखा से बहार आ गए है इसके पूर्वा वर्ल बैंक की रिपोर्ट के सामने आया कि कैसे बहुत कम समय में ही 40-42 करोड लोगों ने गरीबी को परास्त किया है आयमेप के मुताबिक extreme poverty याने अती गरीबी भी भारत में खत्म होने की कगार पर है यह आयमेप का रिपोर्ट कह रही है साथियों यहां एंडिये के आप सभी साथी तो जमीन से जुड़े लोग हैं आप देखिये जब किसी गरीब को पक्का घर मिलता है तो यह सिर्फ एक छट की जरुवत पुरा नहीं करता है बलकि यह उस परिवार को सुरक्षा कबच देता है उसके सपनों को पंख देता है जब गरीबों को बैंक लोन देने के लिए सरकार अपनी तरफ से गारंटी देती है तब उनको एक साथी मिलता है एक सहारा मिलता है और ऐसे में प्रगती के लिए तरक्की के लिए उनके प्रयास दो गुने हो जाते हैं जब गरीब को हम मुप्त इलाज का भरोसा देते हैं तो उससे एक परिवार ही नहीं बलकि उसके आने वाली पीडियों का भविश्य भी सुरक्षित हो जाता है आप सभी जानते हैं कि पहले जब गरीब परिवार में बिमारी आती थी तो उसके पास दो ही विकल्प होते थे या तो अपनी आखों के सामने अपनों को जीवन के लिए संगर्ष करते देखें या फिर मकान, दुकान, खेत, खलिहान जो भी थोड़ा बहुत पास में हो उसे बेचें या गिर भी रखें पीडी दर पीडी गरीब को गरीब रखने के इस कुछ चक्रों को भी एंडिये सरकार की अनेक योजनाओं ने तोड़ दिया है गांदी जी से लेकर बाबा सा बांबेड कर और लोहिया जी तक सभी ने जिस सोशल जस्टिस की सामाजिक न्याई की अवधारा की थी और मैं समता हूँ हम जो कर रहे हैं वो यही सच्चा सोशल जस्टिस है सामाजिक न्याई एंडिये सरकार ने वोट बेंक की राजनीति को विकांस वात की राजनीति में बदला है यह एंडिये सासन ही है जिसमें छोटे किसानों रहिडी पट्री फुटपांत वालों को पहली बार मदद मिल रही है हमारे विश्वकर्मा साथियों को भी पहली बार ये विश्वात मिला है कि उनके लिए भी कोई सरकारी योजना बन सकती है साथियों गरिबी से भारत की इस लड़ाई का एक और पक्षा है आप सब ये भी जानते हैं कि पहले हमारी माताओ बहनों के नाम पर प्रोपर्टी खरिंदे का चलन कमी था वे एक प्रकार से घर के समाज के आर्थिक फैसलों से कटी हुई थी देश की आधी आबादी और परिवार को चलाने वाली ताकत का जब ये हाल हो तो गरीबी से पार पाना आसान कैसे हो सकता था अब जब बहनों के नाम बैंक अकाउंट खुले उनके नाम पर घरों की रजिस्ट्री हुई उनके नाम पर रण मिलने लगे तो एक नया सामर्त समाज में पैदा हुआ मुद्रा योजना की सबसे बड़ी लाभारती हमारी बहने है स्टार्ट अप इंडिया की सबसे बड़ी लाभारती हमारी बेटिया है जो देश में नव करोड स्वयम सहायता समू बने है उनकी सबसे बड़ी लाभारती गाओं बेर रहने वाली डली पिछ्डे आधिवासी समात की बहने मैं पिछ्डे जलों में ब erfolg मत्यपो डेश गया था, एक आधिवासी गाओं में गया था वहां ये स्वयम सहात्य समुध की आधिवासी बेहनों से मिलना हुआ जितने समूत है उन्हों का अब तो हमेरी पहचान है हम लगपती दीजी है हमारा कारोबार इतना है कि आज हम लगपती बन गए है ये बहुत बड़ा परिवर्तन है साथियो साथियो एंडिये सरकार ने महिलाओं के कल्यार को उनकी तकलीप कम करने को सरवोच्च प्रात्विक्ता दिये है जब घर में टॉयलेट बना तो बहनों को सम्मान और सुरक्षा दोनों मिला जब नल से जलाया गैस का सिलेंडर आया तो उनकी परिशानी कम हुई उनके समय की ब वो अपने परिवार की आय बढ़ाने में उप्योग कर रही है ये सिर्फ गरीबी से बहार निकलने का प्रयास नहीं है बलकि विमेन लेट डेवलप्मेंट का रास्ता है जिसे एंडिये ससक्त कर रहा है आज डिफेंस से लेकर माइनिंग तक हर सेक्टर को बेटियों के राष्पति देने का सोबाग्या एंडिये को मिला है साथियों नव साल में हमने केवल एक लक्ष के साथ काम किया है कि हम देश स्वास्यों का खासकर गरीब और वंचित का जीवन बहतर बना सके मैं चाहूंगा कि जो लोग एकेडेमिस से जुड़े हैं गवर्नेंस टुडि से जुड़े हैं वो इस दिशा में रिसर्च करें किसी भी सरकार का future vision क्या है scale of working क्या है speed of working क्या है उसकी work spirit क्या है इसका मुल्यांकन किया जाए इन सभी parameters पर NDA सरकार का काम न केवल असाधान साबित होगा बलकि model के तौर पर उबरेगा हम केवल आज की जरुतों के लिए काम नहीं कर रहे हैं हम आने वाली पीडियों के बविश्कों भी सुरच्षित बना रहे हैं मैं आपको एक उधान देता हमारे ये बहुत आसान था कि आजादी के 45 साल पूरे होने पर हम भी कोई स्मारक बना देते दिल्ली में कोई ऐसी इमारत अपने नाम पर खड़ी कर देते या कोई मुर्ती लगवा देते लेकिन हम देश के कौने कौने में एक लाख अमरुत सरवर बना रहे हैं हमारा स्केल, हमारा स्पीड, हमारी स्पिरीट और इसकी वज़े से हमारे काम का स्कोप ये अभूत पुरवा है हम विकास भी कर रहे हैं और विरास सब को भी सहज रहे हैं हम बेकिन इंडिया पर भी बल दे रहे हैं और पर्यावरण की रक्षा भी कर रहे हैं साथियों, हमारी नियत साभ है, नीति स्पस्ट है और निने ठोस है एंडिया सरकार ने बीते नव वर्षों में ब्रस्टाचार के हर रास्ते को बंद करने के लिए हर संभो प्रयास किये हैं पहले सप्ता की गलियारों में जो बिचोलियों गुमते थे हमने उनको बहार कर दिया है हमने टेकनोलोजी की मदद से लिकेज की हर संभावनाओं को दूर किया है जंदन, आधार, मुबाईल इसकी त्री शक्ति से हमने करोडों फरजी लाभारतियों को गरीबों का हक छिनने से रोका है आप सोचिए देश में करीब-करीब दस करोड ऐसे फरजी लाभारति थे जिनका जन्म ही नहीं हुआ था और जिने सरकारी मदद जा रही थी ये पैसे मेरे किसी गरीब भाई बहन के थे किसी आदिवासी के थे किसी पिछडे और दलित साथी के थे ये NDA सरकार है जिसने गरीब से हो रही इस लूट को बंद किया है इन नव वर्षों में 30 लाख करोड रुपिय यहां कड़ा छोटा नहीं है 30 लाख करोड रुपिय डारेक बेनिफिट ट्रांसपर डीबीटी के जरिये सीधे लाबार्थियों के मैंखातों में पहुँचे ऐसा करके हमने गरीबों का कम से कम 3 लाख करोड रुपिय गलत हाथों में जाने से बचाया है साथियों लोग तंत्र में राज नीती अलग अलग वीजन को देश के सामने रखने का एक माध्यम होती है लेकिन हर वीजन का हर विचारधारा का मकसद एक ही होता है गुड गवरनन्स और देश वाज़ियों की सेवा पोलिटिक्स में प्रतिशपरदा हो सकती है लेकिन सत्रुता नहीं होती आखिकर हम एक ही देश के लोग है एक ही समाज का हिस्सा है लेकिन दुर्भाग्य से आज वीपक्षने अपनी एक ही पहचान बना ली है हमें गाली देना हमें नीचा दिखाना बावजुद इसके हम एंडिये के सभी साथियों ने हमेशा देश को दलों के हित से उपर रखा है हमने राजनितिक शोहार्द और सालिंता को बनाए रखने के लिए प्रयास किये है यह एंडिये सरकारी है जिसने प्रणवदा को भारत रत्न दिया जो जीवन पर कॉंग्रेस पर रहे थे लेकिन हमें उन्हें ये सनमान देने में संकोच नहीं किया यह एंडिये सरकारी है जिसने मुलाहम सी यादव शर्दत पवार गुलाम नभी आजार तरुन गोगोई एम सी जमीर मुझवफर बेग ऐसे अनेग नेताओं को जो राजनितिक द्रश्टी थे हमारे साथ नहीं है हमारे खिलाब है हमने पदमसब मान दिया है उन लोगों को ये नेताओं भी कभी बीजे पी या एंडिये जिमें नहीं थे लेकिन हमने देश सेवा में उनके लंबे योगदान को स्विकार किया उसे समरा उन्हें सम्मानित किया लोग तंत्र की ये मुलभावना एंडिये की कारशली में आपको हर जगद दिखेगी इस समाए भारत जी ट्वेंटी समिट को होस्ट कर रहा इससे जुड़े आयोजन देश के हर राज़े में हर हिस्से में हो रहे है हमने इन आयोजनों को बेन्यू ताइक करते समय कभी ये नहीं सोचा कि किस राज़े में कौन सी पार्टी की सरकार है कोरोना के समय भी मैंने लगातार सभी राज़ों के मुख्यमंत्रियों के साथ व्यक्तिकत समभात किया मिटिंग की कौन मुख्यमंत्री किस पार्टी का है ये विचार कभी हमारे बीच नहीं आया इसी तरह आप उन दिनों को भी याद करिए जब बाशा लेंग्वेज लोगों को बांटने के एक टूल के तौर पर इस्तिमाल होती थी लेकिन NDA सरकार की सोच देखिए NDA सरकार ने मात्रु भाशा को बल दियना शुरू किया और आज भाशा उसके माध्यम से मात्रु भाशा के माध्यम से मेरे युवाँ डॉक्टर और इंजियर बने इसका आउसर देने का जरिया भाशा बन रही है हमने हमारी विरासत को दरोहरों को ग्लोबल बनाने के लिए लगातार प्रयास किया है यहाँ पर कई हमारे सात्यों ने इसका उलेग किया आज योग वैश्विक एकता का एक माध्यम बन गया है आज मिलेट्स एक ग्लोबल ट्रेंड बन रहा है श्री अन्नकी चर्चा हो रही है और इसका लाग हमारे हर खेत्र के छोटे छोटे किसानों को मिल रहा है हम देश के लोगों को जोड़ते हैं वो देश के लोगों को तोड़ते हैं साथियों विपश के लोग जिस गलती को बार बार दोहरा रहे हैं वो है देश के सामान्य मानवी की समझदारी को वे लोग अंडरेस्टिमेट करते हैं लेकिन देश की जनता सब कुछ खुली आँखों से देख भी रही है और समझ भी रही है जनता देख रही है कि ये पार्टियों क्यों ही खटा हो रही है जनता ये भी जान रही है कि वो कौन सा ग्लू है गौंध है जो इन लोगों को इन पार्टियों को जोड रहा है किस तरह छोटे छोटे स्वार्थ के लिए मुल्यों और सिद्धान्तों से समझोता किया जा रहा है। लोग देख रहे हैं कि बंगाल में लेप्ट और कॉंग्रेस के नेता उपर उनके कारकरता उपर टीमसी हमले कर रही है। लेकिन इनके नेता टीमसी के खिजाब कुछ भी बोलने से बच रहे हैं। इसलिए देश के लोग कह रहे हैं कि गल्बहियां मिशन नहीं हैं, मजबूरियां हैं। इनकी सचाएं आपको दूसरे राज्यों में भी दिखाई देगी। नेशलल कॉंफरंस के नेता और पीडिपी के नेता एक दूसरे को कैसी कैसी गालिया देते हैं। आरजेडियो और जेडियो के लोग कैसे कैसे सब दो से एक दूसरे को नवातते थे। देश की जनता ने ये सब करीब से देखा है और देख रही है। इसलिए इनकी नुरा कुस्ती हो या मजबूरी की दोस्ती इसकी हकीकत एक सो चालीस करोड देश्वाच्यों के सामने आ चुकी है। साथियों अपने राजनितिक स्वार्थ के लिए ये लोग पास पास तो आ सकते हैं लेकिन साथ नहीं आ सकते। इन्हें अपने कारकरताओं के भी परवा नहीं है। ये अपने कारकरताओं से उम्मीद करते हैं कि जीवन पर जिसका विरोध किया उसका अचानक सतकार करने लगे। अब ऐसे मैं इन दलों का कारकरताओं खुद ब्रमीद है कि करे तो क्या करे। मैं तो आज ये भी कहूंगा कि जो लोग आज मोदी को कोशने के लिए इतना समय लगा रहे हैं अच्छा होता वो देश के लिए सोचने में गरीब के लिए सोचने में अपना समय लगाते। 24 का चुनाव बहुत दूर नहीं है। देश के लोग मन बना चुके हैं कि तीसरी बार फिर NDA को ही आउसर देना है। देश का मन आप जानते हैं लेकिन विदेश का मन भी बहुत कुछ संकेत दे रहा है। आम तोर पर जब भी किसी देश में चुनाव का समय निकट आता है, तो उसका बहुत बड़ा असर उसके वैश्विक सबंदों पर भी होता है। हर एक को लगता है कि भी आप तो चुनाव का बर्स है, अभी इस सरकार के साथ अभी रहने तो एक बार चुनाव हो जाए, नई सरकार आएगी तब सोचेंगे। स्वापा भी थे। कोई भी दूसरा देश उस सरकार के साथ जो चुनाव बिलकुल निकड हो वहाँ, समन बनाने से पहले, समाज करने से पहले सो बर सोता है। foreign countries हमेशा चुनाव के नतीजों का इंतिजार करते हैं। लास्ट ये जब होता है तो सोते हैं कि एक बार चुनाव नतीज आ जाना तो फिर देखेंगे। जो सरकार जाने वाली होती है, उस पर कोई भी देश अपना टाइम और एनरजी इन वेस्ट नहीं करना चाहता। लेकिन इस सबाएं भारत का मामला कुछ अलग है। सब को पता है कि हमारे हां कुछ महिनों में चुनाव होने वाले हैं। फिर भी अनेकों महत्वपुन देश जाए अमेरिका हो, फ्रांस हो, अस्ट्रेलिया हो, जपान हो, UAE हो, UK हो, सब एंडिये सरकार के प्रतिनीजियों को इंवाइट कर रहे हैं। तमाम देश भारत को मान और समान दे रहे हैं। कितने ही देश भारत के साथ बड़े बड़े और वो भी दुर्गा में सम्झोते कर रहे हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि वो भी जानते हैं कि भारत के लोगों का भरोसा एंडिये पर है। यानि भारत में जनमत किसके साथ हैं ये दुनिया के देशों को भी पता है। साथियों एंडिये का विस्तार सिर्फ संख्या या बाउगलिक विस्तार का नहीं है। ये ये भारत एंडिये का जो विस्तार है ये हमारे प्रती विश्वास का दाहरा भी बढ़ा रहा है। जनता एंडिये की हिस्ट्री और केमेस्ट्री दोनों को देख रही है। तभी तो हमारा गनित भी बड़ी आसानी से जुड़ता है। आप देखिए, दोहजार चौदा में एंडिये को देश ने लगभग 38% बोट दिये थे, दोहजार चौदा में। लेकिन दोहजार उन्नीस में हमारे देश सेवा भाव को देखते हुए, देश ने हमें 45% बोट दिये। और आपको जान करके खुशी होगी, इनमें सवा दोसों से अधिक सीटे ऐसी थी, जो हम जीत करके आए, सवा दोसों से अधिक सीटे, जहां 50% से अधिक वोट शेर एंडिये को मिला है। एंडिये का हर सहियोगी जो महनत कर रहा है, उसे तय है कि 24 में एंडिये का वोट शेर 50% से भी उपर जाएगा। आपकी महनत रंग लाने वाली है, मैं विश्वाज से कहता हूँ, आपकी महनत बेकार नहीं जाएगी, देश की जनता को आपके सब के नित्रुत्व पर भरोसा है। पुरे देश में हमारे अनेक साथी एक बड़ी ताकर बनकर उबरेंगे, हम हर बुभाग, हर बर्ग, हर समाज को विक्सिद भारत के मिशन से जोड़ेंगे। हमें विकास के मुद्दे पर ही जनता के पास जाना है। हमारा एकी लक्ष है विकास, भारत का विकास, भारत के कोटी कोटी लोगों की आशा आकांशा ही हमारा एजंडा है। हम पूरी शक्ति लगा देंगे, हम मेहनत करेंगे, इमांदारी से काम करेंगे और यही हमारी गारंटी है। और लाल के लिए से मैंने कहा था, यही समय है, सही समय है। आज देश में एक माहोल बन चुका है। देश का आत्म संबान और आत्म विश्वास आज अभूत्पुर में उचाई पर है। जैसे कोई इमारत बनाने से पहले नीव का निर्माण होता है, वैसे ही पिछले नव वर्षों में नए भारत की एक मजबूत नीव का निर्माण हो चुका है। इस मजबूत नीव पर हम सभी को नए भारत का, आत्मंदिर भर भारत का, विक्सित भारत का निर्माण करके ही रहना है। और आपने मुझ पर इतना विश्वात रखा है, इतना प्रेम बरसाया है, इतना स्ने किया है, मैं आपको विश्वात दिलाता हूँ। और आपके माध्यम से मैं देश वाच्चों को विश्वात दिलाता हूँ, कि मैं अपने परिश्व में, अपने प्रयासों में, कहीं कोई कमी नहीं रहने दूँगा। मुझसे गलती हो सकती है, लेकिन बदनियत से मैं दूर रहूँगा, बदनियत से कोई काम नहीं करूँगा। और सात्यों, मेरा जीवन आप देखते हैं, देश देख रहा है, मेरे शरीर का हर कान, मेरे समय का हर ख्षान, देश को ही समर्पित है। आपका ये विश्वास, आपके ये आशिरवात, ये मेरी उर्जा है। और सात्यों, आप सब कह रहे थे कि 2014 में देश की एकोनोमी दस्वे नमबर पर थी, आज पांच्वे नमबर पहुंची है। और मैं आपको विश्वाद दिलाता हूँ, एंडिये के तीसरे टम में इस देश की एकोनोमी दुनिया में तीसरे नमबर पर होके रहेगी। हर सपने संकल्प है और हर संकल्प सिद्धी के लिए हम जी जान से जुटे हुए लोग है, समर्पित भाव से जुटे हुए लग है। और आज जिस उमंग और उत्सा से आपको एक-एक की बात जो मैंने सुनी, मेरे लिए भी वड़े प्रेरक थी, उत्सावर तक थी, आपका विश्वास, विजय का विश्वास, जन सामान्य की सोच को बखुबी व्यक्त करने का आपका तरीका वाकई प्रभावित करने बाला था, मैं मानता हूँ कि पचीश साल की आत्रा की आज की महत्वफून बैटक, पचीश साल बाद देश जब सो साल की आजादी मनाएगा, हमारे सामने भी पचीश साल का नक्षा है दोस्तों, देश जब अमरुत महत्सों मना रहा है, तो हमें सेवा करने का मोका मिला है, और आप लिख के रखिये, यही लोग हैं, यही लोग हैं, जब देश सो साल की आजादी का पर्म मनाएगा, आपी के परिश्रम से, आपी के पुर्शार्ट से, आपी के नेत्रुत से, यह संभव ह होने वाला है, यह मैं साब देख रहा हूँ, इस विश्वास के साथ, मैं फिर एक बार, आप सभी का इस बैठक में आने के लिए, एंडिये को ससक्त करने के लिए, मैं रुजय से बहुत आभार व्यक्त करता हूं, जो सुजाव आए हैं, उन सुजाव को नड़ा जी और उन मेरी विस्तता के कारण, शायद कभी आप मैं से किजने संपर करने का प्रयास किया हो, और मैं न कर पाया हूं, हो सकता है इस नव साल में, मेरे प्रवास के दर्वियान, साथ स्पीजी, सिक्यूरिटी का कारण, आपको उचित स्थान न मिला हो, हो सकता है किसी इंविटेशन कारण में आपको अनाम रह गया हो, नौ साल में ऐसा बहुत कुछ हो सकता है, लेकिन आपने कभी भी शिकायत नहीं की, आपने कभी भी मन में बुरा नहीं माना, गल्तियां हुई होगी, कभी-कभी तो मेरे ध्यान में भी आई है, कि कारण के बात पता चलता घरे, वो तो व माँजुद भी आपका प्रेम कभी कम नहीं हुआ, साथ्यों ये विश्वात मेरी बहुत बड़ी थाकत है, मेरी बहुत बड़ी पूजी है, और आपी के भरोसे, आपी के साथ चलने का, मुझे बहुत अनुभव भी मिलता है, आनन भी मिलता है, मैं फिर एक बार, आप सभी साथियों का, रदे से अभार व्यक्ते करता हूं, और मैं विश्वात दिलाता हूं, कि हम देश की आका, आशा, आकांशा को पूरा करने में, एक टीम बंड करके, एकता के साथ, एक जूडता के साथ, आत्म विश्वात के साथ, संकल्प के साथ, चल पड़ेंगे, विजई ह होके रहेंगे, जनता के आशिरवात, पूर बहार मिलते रहेंगे, अपने करतुत्व के कारण, समर्पन के कारण, धे निश्टा के कारण, जनता के प्रति हमारे लगाव के कारण, यह सब संभव होने वाला है, जनता जनार्दन है, जनार्दन में में मेरा विश्वास है, उ विजवात से परणाम निश्चित है